उत्तराखंड के कुमाऊं और गढ़वाल क्षेत्र में अगले 24 घंटे में भारी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने कुमाऊं के लिए ऑरेंज और गढ़वाल के लिए येलो अलर्ट जारी किया हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह का कहना है कि इस समय कुमाऊं और गढ़वाल क्षेत्रों में बंगाल की खाड़ी से आ रही नम हवाओं के कारण निम्न वायुदाब का क्षेत्र बना हुआ है। वहीं पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से कुमाऊं और उससे सटे गढ़वाल के कुछ इलाकों में अगले 24 घंटे में भारी से अति भारी बारिश के आसार हैं, जबकि गढ़वाल क्षेत्र के कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग की तरफ से जताई गई है। भारी से अति भारी बारिश को देखते हुए नदियों नालों के किनारे बसे लोगों के साथ ही भूस्खलन संभावित इलाकों में बसे लोगों को सावधान रहने की हिदायत दी गई है। जानकारी के अनुसार कुमाऊं क्षेत्र में बहुत भारी बारिश के मद्देनजर सरकार, शासन और राज्य आपदा प्रबंधन विभाग को रिपोर्ट भेजी जा चुकी है। उधर देहरादून में शनिवार को बादल छाए रहेंगे। जिले के कुछ स्थानों पर भारी बारिश के साथ ही तेज बौछार पड़ने की भी संभावना जताई गई है। मौसम बदलने के साथ ही बदरीनाथ, हेमकुंड साहिब और फूलों की घाटी सहित अन्य जगह की ऊंची चोटियों पर बर्फबारी हो रही है, जिससे यहां कड़ाके की ठंड पड़ रही है। हेमकुंड साहिब में इस सीजन में 2 बार पहले बर्फ पड़ चुकी है। शुक्रवार दोपहर के समय यहां फिर बर्फबारी शुरू हो गई, जिससे हेमकुंड साहिब में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। हेमकुंड साहिब के कपाट बंद होने में अब सिर्फ 3 दिन ही शेष रह गए हैं। 10 अक्टूबर को हेमकुंड साहिब के कपाट शीतकाल के लिए बंद कर दिए जाएंगे।